है गाइज वेलकम यो टू जिके ट्रिक्स और इस वीडियो में बात करेंगे राजस्तान विदानसपा चुनाव दो हजार अठास से संबंदेत जितने पी इंपोर्टेंट वीडियो है वीडियो को आप ध्यान पूरुक जरूर देखें और जितने भी एक्स्ट्रा फेक्ट हो बिलेंगे तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस में जितने भी कोश्ट्रा रखें आप अपनी एक नोट्बूक में नोट डाउन कर लें और जो भी हमारे चैनल पर नहीं है वो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पास म कोशन इसका आप दियान रखे हाले में पंदर वी विदान सभा के चुना हुए हैं तो अब बात करते हैं जो यहें विदान सभा एक होती है जो ये विदान सबाएं और एक है विदान परिशद तो इसका आप द्यान Swami रखने जो विदान सबाएं उसका अनुच्रद 170 और विदान परिशद उसका उनुच्छेद 139 ठीक है इसका आप जात में ध्यान रखे important है अब next question देखते हैं उससे पहले हम यहां पर एक चित्र देखते हैं यह है र astrolog सफा भहुन का एक ओध्या स्प्र्रória ठीक है तो अब सफ दीर सांगिनिय टेक्ते हॉच सां के अलावा कितने और रजियों में चुना हुए तो यह has हैं चार और राज्यों में चुनाव तो इंपोर्टेंट है टोटल पांच राज्यों के चुना हुए है तो यह चार राज्य कौन-कौन से यह चार राज्य है मद्यप्रदेश चातिस गड़ मिजोरम और तेलंगाना तो अब इनकी जो विदानसभा सीटे हैं उनकी बात करते ह अगर बात करें लोगसभा सीटे हैं तो लोगसभा सीटे हैं 25-बात ओकर सेसों का याद रखें लोगसभा बार मुख्येमंद्री बने है इसका प्ध्यान रखे इंसे पहले यह उन्यू सो अन्ठान्वे और 2008 में रास्तान के ब्ख्योमंत्री बन चुके हैं और नहीं दिए और में मुख्योमंत्री वाफसे दौश को को nossa है अषद हों को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे तो वर्तमान में असो गलोत हमारे सियम है और उनका ये चिता दे रखा है राजसान के ठीक है तो अब ये जो कोशन है फोर्थ नमबर ये है असो गलोत राजसान के कौन से वे निर्वाचित मुख्यों मंत्री बने है तो ये बने है 22 वे निर्वाचित मुख्यों मंत्री इंपोर्टन कुशन इसका भी आप ध्यान रखे अगर ओल ओवर की बात करें तो ये 25 वे मुख्यों मंत्री है और अगर एक्जाम में पूझा जाए कि मुक्ह मंत्री मुख्यमंत्री मख्यमंत्री से शम्मंदरें ile venir options चया, हिरालत की है Your impfter pad था, सभाझा सुधये कॉं रहे फिरस्ट मनोनित और निर्वाचित मुख्यमंत्री कॉं नॉच की जेंदनात जान वियांश तो यह आप साहत में द्यान रखें के अगर फर्स्ट मनोरुनेत की बात करें तो नोत की जाहिद eg ब़लाइब और बलशेत करें कि ऐसे क। मुक्य मंतरी जो मनोनेत भी रहे और निर्वाचित भी रहे तो यह जैनर इस्टिक है और इसका अपसाथ में जरूर दान रखें यह 22 वे निर्वाचित मुक्य मंतरी सोग्यलोत नेक्स्ट कुशन दे रखा हैं यहाँ पर कतनों पर विचार करना है कि कौन से कतन सत्य हैं फर्स कतन दे रखा हैं कॉंग्रेस पार्टी को 99 विदानसभा सीटे प्राप्त हुई है यह सही है बीजेपी को 73 विदानसभा सीटे प्राप्त हुई है यह भी सही है और बीएसपी य पर तो इस बार बहुमत के लिए रही काफी ती थी तो लेकिन कॉंग्रेस को मिली है 99 विदानसभा सिट है तो एसी कौंशी पार्टी है जिसने कॉंग्रेस को संवर्थन दिया है तो यह पार्टी है राष्ट्य लोकदल ठीक है आर लड्ब ठीक है इसका आप द्यान रखनाल ने कॉंग्रेस को समर्तन दिया है और इसके अगर फाउंडर की बात करें तो यह है अजीत सिंग इस पार्टी के ठीक है अब इसका आप जुरू द्यान रखना यह काफी important है कि कॉंग्रेस को किस ने समर्तन दिया है ठीक है अब अगर question ऐसे बनने कि कॉंग्रेस को जो कुल मत हुए उसमें कितने percentage वोट मिले तो यह मिले है 39.3 percentage बीजीपी को मिले 38.8% और बीएसपी को मिले 4% तो अब इनका चुनावचिन भी देख लेते हैं तो इनके बारे में और इनके बारे में अधिकतर student जानते हैं कि यह है Congress का और यह है बाजबा का चुनावचिन लेकिन बीएसपी का लगबग कम ही जानते हैं हाती है ठीक है इसका आप जरूर द्यान रखें अब next question क्यों चलते है next question दे रखा है राजस्थान में 15 विदान सभा में कितने ड्म है क्यों पर्दे प्रतिशत वोटिंग मैं तो यह हुई है 24.69 ठीक है इसका ध्यान रखें और गथबार से है कमभी इसका बीतना साथ द्यानव से भूचिक है इसका वी इसक है किस्ट विदान सभा में इससे अधिक वोटिंग घ्यान होई है ए नहीं गदार की से विदानसभा छेतर के विदायक तो यह है सरदारपुरा विदानसभा छेतर से तो इसका आप द्यान रखे इसके लवा शूगैलोत से में ग्रह मंत्री और वित्व मंत्री के रूप में भी कार्य कर चुके हैं तो इतना आप इस कोश्चन से ध्यान रखें अब नेक्स क्यों चलते हैं राजस्थान की पंदर्वी विदान सभा चुना में कितनी विधयक बनी हैं वेरी। इंपरेंट कोश्चिन है इसका आप जरूब द्यान रखें तो टोटल महिला विधयक बनी है वो बनी है बगिस महिला है ठीक है। कॉंग्रेस की जो विदायक महिला बनी है वह 11, BJP की 10 और RLP, RLP की है केवल एक महिला विदायक, ठीक है, RLP की फुल फॉर्म है राश्टिय लोकतांतरिक पार्टी, ठीक है, इसका आप ध्यान रखें, तो पिछली बार की बात करें, तो पिछली बार टोटल महिला विदायक बन इसका भी आप साथ में ध्यान रखें, नेक्स कुशन दे रखा है, पंदरवी विदान, जो पंदरवी राजस्तान की, विदान सबद 2018 का सबसे, यूवा एमेले कौन बना है, ठीक है, विदान सबद चुनाव का, तो ये रहे हैं, राज, कुमार, रावत, ठीक है, और इनका सम्मंद है, जो विदान सबद चेतर है, 84, जो कि डूंगरपुर में पड़ती है, वहां से इनका सम्मंद है, और इनकी उमर है, केवल 26 वर्स, तो इप्वर्टेंट है, इसका आप साथ में ध्यान रखें, सबसे यूवा एमेले हैं, राजस्तान के, ठीक है, इस बार के जो चुना हुए है, उसमें, और इनका सम्मंद किस पार्टी से है, तो ये भी साथ में ध्यान रखें, भारतिया ट्राइबल पार्टी से, नेस कुरूशन देखते है, पंदरवी विदान सबा में सबसे कम मतों से विजई उमीदबार कौन रहे हैं, तो ये भी आप ध्यान रख है, पंदरवी विदान सबा में सर्वाधिक मतों से विजई उमीदबार कौन रहे हैं, तो ये रहे हैं केलास मेगवाल, इंपोरेंट है, और इनोंने चोहतर हजार वोटों से जीत दर्ज की हैं, और इनका सम्मंद किस विदान सबा चेतर से, तो इनका सम्मंद है, की मंदर की बात करें, तो फर्स्ट उपमो की मंदरी है, टिकला, टिकाराम, पालिवाल, फिर दे रखा है, सेकेंड नमर पर थे हरी संकर भाबडा, और थर्ड नमर पर बंदवारी लाल बेरवा, और फोर्ट नमर पर कमला बैनिवाल, और फिप्त नमर पर खुद सचिन पाइलेट का समंद किस विदानसभा छेतर से हैं, तो इनका समंद है टॉक से, और यह पहली बार विदाइक बने हैं, यह भी आप साथ में ध्यान रखें, इंपोर्टेंट है, सचिन पाइलेट पहली बार विदाइक बने हैं, यह तो है, ठीक है, लेकिन सचिन पाइलेट द राजस्थान के विदान सभा चुनाव 2018 है तो जो नमंकन दाखिल करवाने की अंतिम्तिती कौन सी थी तो यह कुशन हाली में जो एक्जाम करवाए गए राजस्थान में राजस्थान असिस्टेंड इंजिनियर एक्जाम उसमें पूछा गया था इंपोर्टेंट कुशन है इ सबसे अधिक वोटिंग हुई है तो राजस्थान के सबसे अधिक वोटिंग हुई है जैसल मेर जिल्ले में इंपोर्टेंट है साथ में आप इसका ध्यान रखे साथ में इसका भी आप ध्यान रखे कि सबसे कम वोटिंग किस जिल्ले में हुई है तो सबसे कम वोटिंग हुई है पाली जिल्ले में सरवादी question इसका आप द्यान रखें तो SC के लिए जो CTRX सी थे हैं वो है 34 और ST के लिए जो CTRX सी थे हैं वो है 25 सी और वरतमान में इतने ही विद्धेयक SC और ST के लिए चुने गए हैं तो इसका आप साथ में द्यान रखें important है 34 और 25 सीटे SC की 34 है और ST की 25 नेक्स question देखते हैं राजस्तान विदान सबा चुनाव 2018 में किस विदान सबा सीट पर पुनर मत्दान करवाया गया important question इसका आप द्यान रखें तो ये है करणपूर विदान सबा सीट पर और ये किस जिले में पड़ती है ये परती है श्री गंगानगर जिले में यहाँ पर ऐसा हुआ था कि जो पिटा सी नाधिकारी थे उनके द्वारा मोग पोल के वोट को डिलीट की भी नहीं मत्दान कर चुना में कुल कितने पर्तियाश्यों ने बाग लिया था है harp हजार और महिला प्रत्यासों की बात करें तो 182 महिला प्रत्याशों ने भाग लिया था जिसमें 22 विदहरए क्सी बात करें, आगे हम बात कर चुके वापस बता जाता हूँ कॉंग्रेस की महिला विदायक बनी है 11, BJP की बनी है 10 और एक बनी है जो अपनी थी वो पार्टी RLP ठीक है यानि राश्टी और लोकतंद्रिक पार्टी की एक महिला विदायक बनी है यह भी आप ध्यान रखें इंपोर्टेंट है अब next question क्यों चलते है राजस्थान के मुख्य चुनाव अधिकारी कौन है तो यह है आनंद कुमार इनसे पहले थे अस्वीनी भगत वर्तमान में आनंद कुमार राजस्थान के मुख्य चुनाव अधिकारी है यहाँ पर चितर में देखते हैं यह है आनंद कुमार ठीक है और अगर बात करें रज्जी निर्वाचन अधिकारी को ने तो रज्जी निर्वाचन अधिकारी है प्रेम सिंग महराहां इम्परेंड इसका आप Awesome द्यान रखे अगर मुख्य चुनाव अधिकारी पूछे तो आनंद कुमार होगा और मुख्य निर्वाचन अधिकारी पूछे तो प्रेम सिंग मेरा इसका आंसर होगा अब नेक्ट कुर्शन क्यों चलते हैं नेक्स नेक्ट कुर्शन देरखा हैं 7 दिसंबर 2018 को रजस्थान में किस विदानसभा सीट पर मतदान नहीं हुआ था ये भी important कुशन है मैंने आपको बता है था कि 200 विदानसभा सीट हैं उसमें से 999 विदानसभा सीट पर चुनाव हुए है एक विदानसभा सीट पर चुनाव नहीं हुए है और वो विदानसभा सीट कौन सी है रामगर्ड विदानसभा सीट जो कि अलवरजिले में पढ़ती है और वहां के BSP के विदयक थे लक्षमन सिंग उनका निदन होने के करण महाँ पर चुनाव नहीं हुए है तो यह था हमारा राजस्तान विदान सभा चुनाव 2018 से सम्मंदित वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शिया जरू करें और अब भी तक आपने अमरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लए और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए आप बैल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिक्शन समय पर मिलती रहें तो इस वीडियो बस इतना ही है और वीडियो की पीडियाफ आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी ठीक है और टेलेग्राम चैनल पर भी आपको जितने भी अधर वीडियो की पीडियाफ पर आपको मिल जाएगी तो इस वीडियों बसे नहीं है, thank you, thank you very much for our discussion